डियर स्टूडेंट्स, जहां आपको इंतजार है यूपी आईटीआई में प्रवेश 2024 में कैसे मिलेगा, आवेदन कब से शुरू होंगे, तो आवेदन अभी तक शुरू न होने के बहुत बड़े कारण निकल कर आ रहे हैं। यूपी आईटीआई में 2024 में बहुत बड़े बदलाव कर दिए गए हैं, जिसके कारण आपके फॉर्म अभी तक देखने को नहीं मिले हैं। जल्द ही आपको फॉर्म देखने को मिलेगा, आवेदन भी आप कर पाएंगे, आपको परेशान और घबराने की जरूरत नहीं है। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, संपूर्ण जानकारियां मिलेंगी कि 2024 में क्या बदलाव किए गए हैं। अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, ताकि हर एक वीडियो का notification आप तक मिलता रहे और आईटीआई से जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारियां आप तक पहुंचती रहें। जैसा कि आप देख सकते हैं कि राज्य व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश, व्यावसायिक शिक्षा एवं कौशल विकास विभाग उत्तर प्रदेश सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट है। पिछली बार की शुरुआत जो हुई थी इसकी, वो जून में हो गई थी फॉर्म भरने की, और अभी जून लास्ट होने के बावजूद भी 2024 में आवेदन नहीं शुरू हो पा रहा है। आवेदन की तिथियां जो बताई गई थी नौ छः दो हज़ार तेईस और दस सात दो हज़ार तेईस। आवेदन प्रिंट करने का लिंक यहाँ पर दिया गया है। बदलाव क्या हुआ है अब की बार, जैसा आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि निजी आईटीआई के छात्र भी चुन सकेंगे फ्रीज फ्लोट का विकल्प। राजकीय और निजी आईटीआई में प्रवेश प्रक्रिया निर्धारण में किया गया संशोधन। अभ्यर्थियों को मिलेगी विकल्प चुनने की छूट। इसी के कारण अभी तक इसमें बदलाव किए गए और फॉर्म आपका नहीं शुरू हो पाया। समाचार पत्र में आज बताया गया है कि प्रदेश के राजकीय व औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों आईटीआई में प्रवेश के लिए अभ्यर्थियों को विकल्प चुनने की छूट दी है। वहीं निजी आईटीआई के छात्र भी अपनी सीट को फ्रीज या फ्लोट करा सकेंगे। यह बदलाव पिछले साल काफी संख्या में खाली रह गई सीटों के मद्देनजर किया गया है। जैसे कि पिछली बार सीटें खाली रह गई थी, इसमें होता क्या था कि आप एक बार जो सेलेक्ट कर लेते थे तो वो आप चेंज नहीं कर पाते थे, ना कॉलेज बदल पाते थे, ना अपना जो है आप ट्रेड बदल पाते थे। लेकिन यहाँ पर ये नए बदलाव किए गए हैं कि व्यावसायिक शिक्षा कौशल विकास व उद्यमशीलता विभाग ने नए सत्र 2024-25 के लिए राजकीय व निजी आईटीआई में प्रवेश प्रक्रिया में संशोधन किया है। इसके अनुसार अभ्यर्थी अब स्वेच्छा से ग्रुप ए व बी में राजकीय व निजी आईटीआई के लिए वरीयता क्रम में अधिकतम विकल्प देंगे। पहले राजकीय आईटीआई में प्रवेश के लिए अधिकतम तीन जिलों के छह संस्थानों और दस व्यवसाय का विकल्प दे सकते थे। वहीं निजी आईटीआई के लिए यह सीमा तीन जिलों के अधिकतम पच्चीस संस्थानों का थी। कौशल विकास, व्यावसायिक शिक्षा और उद्यमशीलता राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार कपिल देव अग्रवाल ने बताया कि शैक्षिक योग्यता की मेरिट के आधार पर सभी चार चरणों में ऑनलाइन सीटों का आवंटन प्रक्रिया में संशोधन किया गया है। इसके तहत अब जो है राजकीय व निजी आईटीआई में पहले चरण में किसी भी ग्रुप में सीटों के आवंटन की प्रक्रिया प्रारंभ करने के लिए उस ग्रुप की वरीयता सूची क्रम के अभ्यर्थी सीट को आवंटित की जाएगी।
प्रवेश प्रक्रिया के दूसरे चरण में राजकीय निजी आईटीआई में प्रथम चरण में प्रवेश लेने वाले अभ्यर्थियों को जिन्हें अपने उच्च विकल्प नहीं मिले हैं लेकिन सीटें खाली हैं, अगर ऐसे अभ्यर्थी अपने विकल्प में बदलाव चाहेंगे तो सीट खाली होने पर राजकीय संस्थान में मौका मिलेगा। इसके बाद राजकीय यहाँ पर बताया गया है कि इसके बाद बाकी बची सीटों के लिए आवंटन की प्रक्रिया पुनः प्रथम चरण के लिए अनुसार की जाएगी। अग्रवाल ने बताया कि इस द्वितीय चरण के बाद राजकीय निजी आईटीआई में अभ्यर्थियों के सीट अपग्रेडेशन से जुड़ी सीटों का ब्यौरा वेबसाइट पर दिया जाएगा। अभ्यर्थी यदि कोई अभ्यर्थी नया विकल्प नहीं देना चाहता है तो उसे प्रवेश फॉर्म में दिए गए विकल्प पर ही उसकी मेरिट के अनुसार उसे प्रथम चरण के अनुसार जनपद, संस्थान, व्यवसाय और पाठ्यक्रम आवंटित कर दिया जाएगा। पंजीकरण के बाद प्रवेश प्रक्रिया चार दिनों में पूरी की जाएगी। अभ्यर्थियों को प्रवेश लेने के लिए अधिकतम तीन दिनों का समय प्रदान किया जाएगा। तो आप लोग देख पाएंगे कि अब की बार जो इसकी मेरिट जारी होगी, जैसे ही आपकी डेट खत्म होती है फॉर्म भरने की, उसके तीसरे दिन आपकी मेरिट जारी कर दी जाएगी और आपको तीन दिन का मौका मिलेगा एडमिशन लेने का। तो प्रक्रिया बहुत तेज़ी से चलने वाली है, इसी कारण अभी फॉर्म आने में देरी हो रही है और आपका फॉर्म जो है जुलाई माह में शुरू हो जाएगा। जुलाई के फर्स्ट वीक में आप लोग आवेदन कर पाएंगे, जहां से आप आसानी से फॉर्म अपने फिल कर पाएंगे। जून में इसको notification आने की उम्मीद है। अगर जून में notification नहीं आता है तो जुलाई के फर्स्ट वीक में notification के साथ साथ आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन भी प्रारंभ हो जाएगा। ये थी आज की सूचनाएं, आशा करते हैं आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होंगी। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो नए इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।